टी एक Linear Transformation दे रखा है जो आर स्क्वायर से आर स्क्वायर पर है और ये किस तरह से इनपुट को आउटपुट पर सेंड करता है आप देख सकते हैं। हमें रैंक और नलिटी टी की बतानी है। तो हम सबसे पहले रैंक क्या होता है, रैंक होता है डायमेंशन ऑफ इमेज टी। तो हम इमेज के लिए मैट्रिक्स लिख लेते हैं जो कि होगा minus one minus one three eight फिर नाइन माइनस इलेवन। इस तरह से हमने मैट्रिक्स लिखा। अब हम इस पर एलिमेंट्री रो ऑपरेशन अप्लाई करेंगे। फर्स्ट रो में कोई चेंज नहीं, सेकंड रो में थ्री, फर्स्ट में थ्री से मल्टीप्लाई करके ऐड कर देंगे तो ज़ीरो फाइव। ऐसे ही हम नाइन में वर्कआउट करेंगे, ये ज़ीरो और ऐड करना है ये माइनस टू। आप देखेंगे सेकंड रो और थर्ड रो आपके प्रोपोर्शनल में है तो एक को डिलीट कर सकते हैं। रैंक जो है यहाँ पर टू आ जाती है और नलिटी, नलिटी इसकी ज़ीरो हो जाती है क्योंकि रैंक प्लस नलिटी किसकी होती है, डायमेंशन ऑफ डोमेन यानी कि टू। अब यहाँ पर रैंक टू है और नलिटी ज़ीरो है, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा।